हाई दोस्तों नमस्कार एज्यूकेशन गुरुजी यूटूब चेनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज हम हिंदी भासा का जो ओनलाइट टेस्ट है वो करेंगे उससे पहले यदि अभी तक आपने हमारे यूटूब चेनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो प्लीज जल से जल सब्सक्राइब कर ले तो आईए दोस्तों शुरू करते हैं आदिमारिये गुमककडी ही थे यहां से वहां वे गुमते ही रेते थे गुमते बटकते ही वे भारत पहुंचे थे यदि गुमककडी का बाना उन्होंने नेधारण किया होता यदि वे एक इस्तान पर ही रेते तो आज भारत में उनके वनसज ने होते बगवान बुद्ध गुमकड तथा बगवान महवीर गुमकड थे वर्षा रितु के कुछ महीनों को छोड़कर एक इस्ता में रहना बुद्ध के वसका नहीं था 35 वर्ष की आयू में उन्होंने बुद्धत्वे प्राप्त किया 35 वर्ष से 80 वर्ष की आयू तक जब उनकी मरत्यू हुई 45 वर्ष तक वे निरंतर गुमते ही रहे अपने आपको समाज सिवा और धरम पचार में लगाए रखा अपने सिश्यों से उन्होंने कहा था सरत भिक्कने चारिक है बिक्सुमों गुमकड़ी करो यद्यपी बुद कभी भारत के बाहर नहीं गए किन्तु उनके सिश्यों ने उनके वचनों को सिर आँखों पर लिया और पूरू में जापान, उत्तर में मंगोलिया, पश्चिम में मकदूनिया और दक्षिन में बाली दीब तक दावा मारा स्रावन मावीड ने स्वचन्द विचरण के लिए अपने वस्तरों तक को त्याग दिया डिशाओं को उन्हों ने अपना अंबर बना लिया विसाली जिनम दिया, पावा में सिरिट त्याग दिया जीवन परियंत गूमते रहे मानों के कल्यान के लिए मानों के रहा परदशन के लिए और संग्राचारिये बाहरे वर्स की अवस्ता में सन्याज लेकर कभी केरल, कभी मिथिला, कभी कश्मीर और कभी बद्री कास्रम में गूमते रहे कञ्या गुमारी से लेकर इमालिये तक समस्त वारत को अपना करम शित्र समझा, सांसकर्तिक एकता के लिए, समनिये के लिए, सुरूती धरम की रक्षा के लिए, संग्राचारिये के प्रेतनों से ही वेदिक धरम का उथान हो सका, अब आए इसके क्युस्चनास्वर देख लेत अगला स्वाले, मावीर स्वामी का जनम कहां हुआ था, ए, पावापुरी, दो वेसाली, तीन कुसी नगर, चार पार सोली, अगला स्वाले, स्वच्छन में कौन सी विदी है, एक विशार्ग, दो दीर्ग, तीन गून, चार व्यंजन अगला स्वाले, मात्मा बुद्ध ने जब बुद्धत्वे प्राप्त किया, तब उनकी आयू कितनी थी, एक ग्यारा बारा वर्स, दो पेंतिस वर्स, तीन पेंतालिस वर्स, चार असी वर्स, दोस्तों, इस पेपर का जो कौपिराइट अधिकार है, वो परगंड्य परका तीन मुस्लिम धरम, चार वेदिक धरम, अगला सवाल है, अगला एक और पेरिग्राप है, कि संस्कृती किसी दो मंजिला मकान की तरह होती है, पहली मंजिल पर एकदम मूलबूत मगड़ चिरंतर जीवन मुल्य होते हैं, इसमें परस पर सहकार ये न्याय संदरिये जैसे बूत तत्वे आते हैं, ये मुल्ये समे से परे होते हैं, पहली मंजिल पर दूसरी मंजिल का निर्माण किसी समाज की विशिष्ट आवश्यक्ता के नुरूप होता है, डार्मिक एतिहासिक परमपरा, आर्थिक लेंदेन, इस्तरी पुरुसम्मन्द और पारिस्तिती जन्य अन्य मुल्यों का निर्माण में योगदान होता है, ये विवस्ता मूलते, सरंक्षनात्मक होने के कारण इस तरह के तरह के परतीक, परमपरा, रूडी और अंद विश्वास का सड़ासा पिंजरा बनाती है, इससे पहली मंजिल के मूलबूत मुल्यों की अपेक्षा होने लगती है, समाज को भ्रम होने लगता है कि दूसरी मंजिल की मूल योस्ता ही अपनी सच्चे संसकर्ती है, भ्रम से कई तरह की विक्रती उत्पन होती है, जो सामाजिक परिवर्तन से संगर्ष करने लगती है, वस्तुते आज इनी प्रस्तितियों को माद देकर नई संसकर्त का निर्मान करना देश के सामने बड़ा कारिये है इसमें शिक्षा पद्धती और परसार माज्यम मेथपुन भूमे का निबा सकते हैं शिक्षा से भावी पीडी पर सांसकर्तिक निष्टा के संसकार डाले जाते हैं हमारी शिक्षा इस कट्रोटी पर खरी नहीं उतरी है दान रहा है ये अमीरों की दोस्त और गरीबों की दुस्मन हो गई है एकाद ठीक टाक पाड़ साला में बच्चे को परवेस दिलाने में 20,000 रुपे तक हफ्ता देना पड़ता है आए दोस्तों अब इसके प्रशन देख लेते हैं परस्पर सहकारिये न्याय तता सुंद्रिय को संसकर्ती के मूल तत्वे क्यों कहा गया है एक ये समय के साथ बदलते हैं दो इन्हें प्राप्ट करने में बहुत कटिना ही होती है तीन इनकी जड़े बहुत गेरी है चार इनमें समाज की अधिकास्ता होती है अगला सवाले संसकर्ती के मूल तत्वे की उपेक्षा क्यो परहावी हो जाती है और हम ठीक प्रकार से नहीं सोच पाते तीन उसका निरमाण अलग अलग लोग करते हैं इसलिए कोई अपना उत्रदाइत्विन नहीं मानता चार संसकर्थी एद्रिशे है अथे समझ जन्ता को उसके मेत्वे को नही जानती अगला स्वाल है संसकर्थी को दो मंजिला मगान की तरह क्यों बताया गया है एक उसके निर्माण में सर्म और समय दोनों लगते हैं दो उसको दो अलग अलग घठक हैं तीन उसका सम्मंद उच और निमन वरक दोनों से हैं चार वे किसी भी राष्टर की दो इस्तितियों को इसपश्ट करती है अगला सवाल संसकर्ती के पुनर निर्माण में सबसे अधिक्षाई कोन हो सकता है एक लोगों की द्रड़ी चासकती दो संसकर्ती का सडली करण तीन सिक्ष्य पद्दती में बदलाओ चार संसकर्ती का समाझे जनों में उचित परचार परसार अगला सवाल है सिक्ष्य पद्दती सपल क् हो रही है एक वे अमीरों और गरीबों के बीज खाई चोड़ी कर रही है दो शिक्षा बहुत मेंगी हो गई है तीन वे संसकर्ति के पड़ती कुछ ये भाव के संसकार नहीं डाल पा रही चार वे हर बार बदल दी जाती है अगला सवाले वे खेल और पड़ज दोनों में दूसरों का सोचन करने वाले अनेक व्यक्ति संसार में होते हैं ये किस परकार का वाक्ये एक सरल वाक्ये दो कठिन वाक्ये तीन मिसर वाक्ये चार संयुक्त वाक्ये नेता जी भासन देते देते अचानक रूगे वाक्ये में रेखांकित पद की इस्तति है एक सर्वे नाम 2. संज्या, 3. وישेशन, 4. किरिया, وישेशन, अगला सवाल है, धाक के तीन पात, लोकोक्ति का सही अर्थ है, एक, इस्तती में कोई परिवर्तन ने होना, दो, इस्तती का परिवर्तन सील होना, तीन परिवर्तन के लिए तैयार होना, चार, उप्युकत सभी अगला स्वाल है दोस्तों सो बाग्ये के दिन आना अर्थ परगड करने वाला मुआवरा है एक सिहासन डोलना दो सितरह बुलंद होना तीन शान पर चड़ना चार सामत आना अगला स्वाल है किसी भी भासा पर अधिकार प्राप्त करने के लिए सबसे मेत पूर्ण है एक सब्दों के अर्थ जानना दो उस भासा की वाक्ये सरंचरां करना तीन उस भासा का अधिकादिक परियोग करना चार उस भासा का व्याकरन जानना अगला स्वाल है समावेशी कख्षा में बच्चों की अवशक्ताओं को पूरा करने में भासा सिक्षक के रूप में आपकी मुख्य जिमेदारी नहीं है एक बच्चों की भासा समंदी शमताओं का पैचान करना दो बच्चों की विबिन परकार की दर्शे सरव्यसामगरी उपलब्द गराना तीन बच्चों का आग्णान करते समय अत्ती उधार बनना चार विबिन आवशक्ताओं वाले बच्चों के लिए उपलब्द शंसादनों की खोज गरना अगला सवाले पढ़ने की संस्कृति के विकास के कर्म में खाली जगे पठन को प्रोचसाहित किये जन्न की अवशिक्त है एक व्यक्तिकत दो से सवर तीन मौन चार सामूहिक अगला सवाले बासा की पाइटिय पुष्टक में सबसे मेत्पून पक्ष है एक आकरसक चित्र, दो पाटों का उद्धिश्य पुण चैन, तीन अभ्यासों की बहुलता, चार कागजगी गुणवता अगला सवाले समगर बासा पर आधारित कक्सा एक गतिवीदियों के आयोजन पर बल देती है दो, बत्सों के भासाई विकास की इस पष्ट समझ पर बल देती है तीन, बाल साहित्य को पढ़ कर सुनाने पर बल देती है चार, सभी भासाउं को सीखने पर बल देती है अगला सवाले, विदाल्य के बाहर का जीवन और वहां पराप्त ग्यान एंव अनभाव भासा सीखने के लिए अवश्यक प्रेज़ना देते है क्यूंकि एक मानक वरतने का शम्मक ग्यान मिलता है दो, लेखन की विबिन सेलियों का परिचे मिलता है तीन, समर्द भाषिक परिवेश मिलता है चार, इससे व्याक्रनिक नेमों की जानकारी प्राप्त होती है अगला सवाले, पहली कक्सा में परिवेश लेने से पहले आम तोर पर बच्चे पठन लेकन में दक्ष होते हैं सब अभी व्यक्ति जानते हैं, बासा के व्याक्रनिक नेम जानते हैं या तुतला कर बोलते हैं अगला सवाल है, सुर्भी अक्सर डे वाले सब्दों को गलत तरीके से उचारित करती है आप क्या करेंगे, उसे रएवाले सब्दों की सूची पढ़ने है, लेकर अभ्यास करने के लिए देंगे अगला सवाल है, प्रात्मी की स्थर पर पढ़ने की शमता का आगलन करनी की द्रिष्टी से सबसे अधिक मेहत्पुर्ण है एक विराम चिन्नों का जान, दो पढ़ने में परभा, थीन अर्थ का निर्मान, चार वरणों का पहचान अगला सवाले बासा की कक्षा में कहानी सुनाने का मूल उद्जिश यह है एक बच्चों की कलपना शक्ति का विकास दो बच्चों में सुनकर दोराने की आदित का विकास तीन बच्चों को अनुशासन में रखना चार बच्चों का मनो रंजन करना अगला सवाल है प्रात्मे कक्साओं में बच्चे बहुत कुछ लेकर विदैलिया आते हैं जिससे अपनी काली जगे, समश्याएं, भासा, पाट्य पुस्तके या कमिया अपने अनबहु दुनिया के देखने का अपना द्रश्टी कोण है अगला सवाल है बच्चों की मोखिक अभिव्यक्ति के विकास का अर्थ ये नहीं है एक वाद विवाद में बेजी जगोगर बोलना, दो कहानी सुनकर सबदश दोहराना, तीन अपनी कलपनाओं की मोखिक अभिव्यक्ति, चार बाचित में सक्क्रिय भागिदारित पागा नि जान दे, तीन भासा सिक्षक बच्चों की वर्तनी को बहुत कठोरता से ले, चार श्यम भासा सिक्षक की भासा परवाई हो, अगला सवाल है प्रात्मिक इस तर पर बच्चों की भासा ही शमताओं का विकास करने का आर्थ है, एक भासिक सरंत्रों पर अधिकार, दो भासा प्रियों की कुर्सलता पर अधिकार, तीन भासा अनुकरण की कुर्सलता पर अधिकार, चार भासिक नियमों पर अधिकार, अगला सवाल है व्याकरण सिक्षन की आगमन विदी की विशेश्ता है, एक पहले नियम बताना, दो पहले नियम का विशलेशन करना, तीन पहले मन 34 में 2 है 35 में 4 है 36 में 4 है 37 में 2 है 38 में 3 है 49 में 4 है 40 में 1 है 41 में 1 है 42 में 1 है 43 में 4 है 47 में 1 है 45 में 2 है 46 में 3 है 47 में 3 है 48 में 1 है उन पच्चास में दो है और पच्चास में दो है इकवन में तीन है बावन में दो है त्रेपन में तीन है चोवन में तीन है पिछपन में एक है छपन में दो है सतावन में दो है अठावन में चार है उन साथ में दो है और साथ में चार है तो दोस्तों परगण्य परकासन का बहुत बहुत धन्यवाद इस परकार के परशन पत्र उपलब्द गरवाने के लिए जे हिन जे भारत